अब मसला यह है कि पहले उकसाओ, हालात बनाओ, भड़काओ, उसके बाद में आरोप लगाओ, फिर एफआईआर कराओ।
Welcome दोस्तों, स्वागत है आप सभी का चैनल की एक और नई वीडियो में। बात करने वाले हैं कि फिर से एक ऐसा मामला सामने निकल के आया है जिसको लेकर के हंगामा है। डिबेट शेयर करेंगे आपके साथ इस वीडियो में, लेकिन उसी के साथ साथ कुछ रिपोर्टें भी आपके साथ शेयर करना चाहेंगे। जैसे पहली अपडेट आपको बता दें कि मैंने कल अपने दूसरे चैनल पर एक रिपोर्ट किया था और बताया था कि कैसे बांग्लादेश के अंदर एक वकील की जो मौत हुई है उसे इस्कॉन के हिंदू नेता जिसकी गिरफ्तारी हो चुकी है उनका वकील बताया जा रहा था और ये बताया जा रहा था कि कैसे जमीयत इस्लामी के जो लोग हैं उन्होंने इस वकील को मार दिया था। ये मुस्लिम लॉयर, लेकिन वहाँ के लोगों ने इसलिए इसे मार दिया क्योंकि ये हिंदू नेता का वकील था। लेकिन अभी फैक्ट चेक आया है और ऑल्ट न्यूज़ ने इसका फैक्ट चेक करके बताया है कि प्रोटेस्टर्स जो प्रोटेस्ट कर रहे थे उन्होंने इसे मौत के घाट उतारा है। अब वो प्रोटेस्टर्स जो थे वो असल में रिहाई की मांग कर रहे थे हिंदू नेता की, और उसी की झड़प में, उसी की भाग दौड़ में ये सारा कुछ हुआ है। तो काफ़ी नैरेटिव चल रहा था कि भाई पुलिस की लाठीचार्ज की वजह से हुआ है, बर्बरता की वजह से हुआ है, जमीयत इस्लामी की वजह से हुआ, यानी सारा कुछ चल रहा था। लेकिन अभी पता चला है कि प्रोटेस्टर्स थे वहाँ, जो लोग प्रोटेस्ट कर रहे थे हिंदू नेता की बेल की मांग कर रहे थे, उन प्रोटेस्टर्स के बीच ये हादसा हुआ है। तो ये अभी फैक्ट चेक निकल के आ रहा है। लेकिन ताज्जुब की बात यह है, अभी जो रिपोर्ट निकल के आ रही है उसके मुताबिक बताया जा रहा है कि मोहम्मद जुबैर के ऊपर गाजियाबाद के अंदर जो है वो जिस तरीके से एफआईआर हुई थी जब उन्होंने यति नरसिंहानंद के खिलाफ जो एक पोस्ट किया था, अब पत्रकार मोहम्मद जुबैर जो है वो इस तरीके की नफरती बयानबाजी को लगातार शेयर करते हैं और पुलिस से मांग करते हैं कि ऐसे लोगों के खिलाफ कार्रवाई करें। लेकिन होता यह है कि अब ऐसी रिपोर्ट आ रही है कि खुद मोहम्मद जुबैर के खिलाफ कार्रवाई हो रही है। जी हाँ, पहले से ही उनके ऊपर इस मामले पर एफआईआर दर्ज है कि उन्होंने ऐसा पोस्ट शेयर किया। दूसरा, अब ये उनके ऊपर धारा लगाई जा रही है कि कैसे उन्होंने भारत की सॉवरेंटी और यूनिटी को बिगाड़ने की, डेंजर में डालने की कोशिश करी है। यानी जहां पर एक नफरती बयानबाजी देने वाले के ऊपर कार्रवाई करके पुलिस को सख्त कार्रवाई करनी चाहिए, वहां ऐसी रिपोर्ट को शेयर करने वाले के ऊपर इस तरीके की धाराएं लगाई जा रही हैं, क्योंकि आरोप यह है कि इनके पोस्ट की वजह से वहां भीड़ उभरी और दासना मंदिर के पास गई। यानी ये सारा कुछ लग रहा है कि जुबैर के पोस्ट की वजह से ही सारा कुछ हुआ है। अब सवाल ये उठ रहा है सोशल मीडिया पर कि अगर पुलिस सही वक्त पर कार्रवाई करे, ऐसे इंसान को जेल में डाले जो नफरती बयानबाजी कर रहा है, तो ऐसी नौबत ना आए। लोग प्रोटेस्ट इसलिए करते हैं क्योंकि पुलिस की कार्रवाई नहीं होती, लगातार ये बात चल रही है। अब यहाँ प्रकाश राज भी जो है वो I stand with Zubair trend करते हैं। सोशल मीडिया पर ये चल रहा है कि किस तरीके से मोहम्मद जुबैर को और उनके अकाउंट को और उनकी आवाज़ को रोकने की, दबाने की कोशिश की जा रही है। जहां नफरती बयान देने वाले के खिलाफ तो कार्रवाई नहीं हो रही, उसे तो जेल में नहीं डाला जा रहा है, लेकिन ऐसे इंसान के खिलाफ कार्रवाई हो रही है जो इंडिपेंडेंटली अपने काम को कर रहा है और ऐसी रिपोर्टें पेश कर रहा है जिससे पुलिस के लिए आसानी हो कि वो कार्रवाई करे ऐसे नफरतियों के खिलाफ, लेकिन ऐसों के खिलाफ खुद कार्रवाई हो रही है। अब देखिए एक और रिपोर्ट निकल के आ रही है कि हिंदू सेना ने जो है एएसआई सर्वे की मांग कर दी है और दावा किया है कि अजमेर दरगाह जो है वो शिव टेम्पल था।
ये देखिए, अजमेर शरीफ दरगाह को शिव मंदिर बताने वाली याचिका को कोर्ट ने स्वीकार कर लिया। इसका मतलब ये हुआ कि दरगाह है या शिव मंदिर, उस पर सुनवाई होगी। कोर्ट ने उस याचिका को स्वीकार किया है। अब आगे देखेंगे कि सर्वे की इजाजत है, क्या क्या करने दिया जाता है। लोग पहले से ही परेशान हैं। अभी जो हाल फिलहाल उत्तर प्रदेश से खबर निकल के आई थी संभल से, जहां बताया गया था कि वहां मस्जिद के अंदर पहुंचे थे सर्वे करने के लिए, लोगों को लगने लगा कि शायद मस्जिद के अंदर खुदाई शुरू कर दी है, तो लोगों को विश्वास में नहीं लिया जाता है। आनन फानन में सर्वे का ऑर्डर पास किया जा रहा है कोर्ट के अंदर। जय श्री राम का नारा लगा करके सर्वे करने आ रहे हैं लोग। खुद सोचिए वहां क्या चल रहा है। अब इस तरीके की कंडीशन पैदा की जा रही है जिसको लेकर के लगातार सोशल मीडिया पर आलोचना है। इसके साथ ये भी चल रहा था कि अगर इस तरीके से हर मस्जिद के नीचे मंदिर तलाशा जाएगा तो मंदिर के नीचे भी तलाश हो, आपको हो सकता है बौद्ध का टेम्पल मिल जाए, क्योंकि विवेकानंद के एक बयान को शेयर किया जा रहा है जहां उन्होंने कहा है कि जो जगन्नाथ मंदिर है उसके नीचे बौद्ध का मठ हुआ करता था। अब सोशल मीडिया पर इस तरीके के बयान शेयर किए जा रहे हैं कि अगर हर मस्जिद के नीचे अगर मंदिर तलाशा जाएगा, शिवलिंग तलाशा जाएगा, तो फिर मंदिरों का भी सर्वे होना चाहिए, मंदिरों के नीचे क्या चल रहा है वो भी होना चाहिए। कुछ तो लोग ये तक कह रहे हैं कि डायनासोर्स अगर खड़े हो गए और मांग करने लगे कि ये सब तामझाम हटाओ, हमारी हड्डियां हैं तुम्हारे धर्म स्थलों के नीचे, तब क्या करेंगे? लेकिन मीडिया के अंदर क्या चर्चा है, आइए सुनते हैं।
मैं अभी आप में से किसी एक के घर के ऊपर एक नोटिस डालूं कोर्ट में कि साहब इसमें मंदिर है, तो क्या आपको बिना सुने आर्डर हो जाएगा कि नहीं साहब चित्रा साहब के घर जाइए और जाके आप सर्वे करिए?
हम्म। मनोज सिंह काका जी, आप लोगों को हर बात पे साजिश क्यों दिखाई देती है?
अच्छा।
अगर कोर्ट के आदेश के बाद सर्वे करने के लिए टीम वहां पर गई थी, इतनी बड़ी तादाद में पत्थर कहां से इकट्ठे कर लिए जाते हैं? क्या ये चीजें आप लोगों को नहीं दिखाई? हमेशा सरकार और प्रशासन की नीयत पर भी पुलिस वाले भी कई जख्मी हुए, घायल हुए, अपने जीवन के लिए संघर्ष कर रहे हैं।
और क्या सरकार इतनी फेल है कि उसके उसके जहां वो सर्वे करने जाती है उस जगह का, उस स्थिति का और उस जगह के कानून व्यवस्था का सर्वे नहीं कर पाती है?
नेताओं की ओर से ही भड़काया गया और वहां पर मुस्लिम युवाओं को बरगलाया जा रहा है मंदिर मस्जिद के नाम पर। असम वकार जी,
कि सवाल नंबर एक कि जब पहली बार सर्वे हुआ था तो कोई एतराज नहीं हुआ, आराम से सर्वे हो गया। सवाल नंबर दो कि जज साहब ने बिना अपोजिशन को, मस्जिद पक्ष को सुने इतना बड़ा फैसला क्यों ले लिया? क्या जज साहब ने जब पढ़ाई की होगी तो क्या उसमें उनको यह पढ़ाया गया होगा कि एक ही पक्ष को सुनकर आप फैसला ले लीजिएगा? इतना बड़ा पूरे देश में यह चर्चा है कि सिर्फ एक पक्ष को सुनने के बाद जल्दबाजी में आपने सर्वे का ऑर्डर दे दिया। सवाल नंबर तीन, सवाल नंबर तीन बहुत गौर से सुनिएगा। सुबह साढ़े पांच बजे छह बजे आप कुछ लोगों को लेकर चले जाएंगे नारे लगाते हुए सर्वे करने के लिए। किस बात की जल्दी थी? कौन सी ऐसी जल्दी थी?
भाई बात समझिए, देश संविधान से चलेगा, किसी की अपनी जाति मानसिकता से नहीं चलेगा।
अरे तो ये पत्थरबाजी करने वाले लोग संविधान से चलते हैं क्या?
मैं जेन्युइन सवाल उठा रहा हूं।
पत्थर कहां से आते हैं इतनी बड़ी तादाद में? कौन लोग हैं ये?
मैं
और अगर किसी की छत पर पहुंचकर पुलिस जांच करने लगे तो फिर नेताजी सामने आ जाते हैं विरोध करने के लिए।
मैडम, मैडम बताऊं आपसे,
पुलिस वालों पर जो वर्दीधारी पुलिस वाले होते हैं
अच्छा, यहाँ कोई बीजेपी का पक्ष रखने के लिए नहीं बैठा है, ऐसे ही बैठाया हुआ यही काउंटर कर रही है।
अरे बात तो सुनिए,
उनके ऊपर पत्थर फेंकने की हिमाकत कहां से आती है? यही मेरा सवाल है। वो तो सर्वे करने के लिए ड्यूटी निभाने गए थे, उनको कोर्ट ने आदेश दिया था वकार जी।
अरे मेरी,
मैं एकदम ऑफिशियल हो गया है कि भाई ये किसकी तरफ से बोलेंगी।
अरे मेरी बात, मेरी बात, मेरी बात तो पूरी हो जाने दीजिए। मैं अभी आप में से किसी एक के घर के ऊपर एक नोटिस डालूं कोर्ट में कि साहब इसमें मंदिर है, तो क्या आपको बिना सुने आर्डर हो जाएगा कि नहीं साहब चित्रा साहब के घर जाइए और जाके आप सर्वे करिए।
हम्म
अब मसला यह है कि पहले उकसाओ, हालात बनाओ, भड़काओ, उसके बाद में आरोप लगाओ, फिर एफआईआर कराओ, सब खुद ही करो, दूसरे पक्ष को फंसाओ।
हम्म।
मैडम समझिए, पहले ये होता था, एक कहावत थी बुजुर्गों की, जैसा राजा वैसी प्रजा। मतलब अगर राजा खराब तो प्रजा खराब। आज कहावत बदल गई है मैडम, जैसी प्रजा वैसा राजा।
तो इतना तो साफ हो गया है कि डिबेट में भी बोलने को उनके पास कुछ बचा नहीं है। और उल्टा तो रजत शर्मा, सुधीर चौधरी खुद इस तरीके के सर्वे के खिलाफ बोलते नजर आ रहे हैं। सुधीर ने तो कहा है कि हिंदू पक्ष को तो आगे बढ़ जाना चाहिए, वो वापस पीछे पीछे क्यों जा रहा है, बार बार मस्जिदों के नीचे क्यों तलाशने की कोशिश की जा रही है, क्या होगा इससे। और मुसलमान पक्ष को भी कहा जा रहा है कि जो हो गया उसे भूल करके आगे बढ़े। लेकिन सवाल यह है कि मुसलमान पक्ष ऐसा कुछ कर भी कहा रहा है या हिंदू पक्ष की तरफ से लगातार जिस तरीके से ऐसी बातें सर्वे वाली उठाई जाती हैं दरगाह पर, मस्जिद पर, इसको लेकर के खासा बवाल है और डिबेट के अंदर भी इनके पास कुछ रहा नहीं है बोलने को। अपनी राय सुझाव कमेंट में जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही, मिलूंगा अगले वीडियो में। अपना ख्याल रखें।